आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ राजस्तान की फेमस केर सांगरी की सब्जी रेसेपी यह शादी वापाटियों में भी बनाई जाती है और यह रेसेपी बहुत ही स्वाधिस्ट बनकर तयार होती है आप इसे कहीं पे भी सफर में जाते समय पूड़ी यह प्राउटे के साथ ले जा सकते हो यह दो तिन दिन तक खराब नहीं होती है तो आए दोस्तों इससेपी को हम बनाना स्टार्ट करते हैं इससेपी को बनाने के लिए हमने एक कप सांगरी ले लिए है और यह हमने पांसे च्छे साबुत हम चूली है जिनके टुकड़े कर लिए है यह बारिक वाले के लिए दो चम्मच जिनको हम बिगो का तयार करेंगे यह चार से पांस साबुत लाल मिर्च है जिनके टुकड़े कर लिए है और आट से दस काजू इनके भी टुकड़े कर लिए है और आट से दस किसमिस इस सभी सामगरी को हम पानी में बिगो का तयार करेंगे काजु और किसमें इसको हमने एक घंटा भिगोए है और बाकी सामगरी को हमने राद बिगो का तयार कर लिया है सांगरी हमारी बिल्कुल भिक का तयार है लाल मिट्स गैर और अमचूर इनको भी हमने पानी में बिगो का तयार कर लिया है अब सबी सामगरी को हम वाइल करकर तयार करेंगे सांगरी को हम कुकर में डाल लेते हैं और इसमें दो ग्लास पानी डाल कर इसका ढखकर लगा कर दो सीटी या तीन सीटी आने तक हम इसको वाइल करेंगे अब एक पैन में हमें एक ग्लास पानी ले लेते हैं बाकी सामगरी को हम इसमें डाल करेंगे हमें काजो कि इसमें इसको वॉयल करने की आवशकता नहीं है वो हम ऐसे ही डालेंगे और बाकी सामगरी को हम वॉयल कर लेते हैं कि इस तरीके से हमने इनको अच्छे से उबाल अन्न तक कर लिया है यह मनें गैस का बंद कर दिया है और केर और हमारे अमचूर बिल्कुल अच्छे से वॉयल हो गया इससे ज्यादा हमें वॉयल करना है अब इनका पानी को च्छेक कर लेते हैं यह देखिए सांग्री में हमारी अच्छी से वाइल हो गई है का अब को चैक करना के दिखाती हूं इसतरीके से बि हाआ को अब कि psychologist इस तरीय के से मैश होने चीह रहिए रिया क्षा साग्षा हमने पाने निकाल का साफ करी है और वार्ग सामगिरी का वी हमने पानिनिकाल का साफ कर लिया है अब हम एक कड़ाइं में पान से च्छाम मत ऑयले लेते हैं अब हमारा करम हो गया है अब हम इसमें एक चम्मा जीरा डाल देंगे आधा चम्मा छींग अब हम इसमें जो समगरी वॉयल करका रखी थी वह सारी इसी में डाल का मिक्स कर लेंगे इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं शादी वे पार्टियों में हलवाई लोग भी इसी तरीके से इस सब्जी को बना कर तयार करते हैं यह बहुत ही स्वाधिस्ट बन कर तयार होती है आप एक पर इसको जुरू ट्राई कीजिए अब हम इसमें मसाले डालेंगे आधा चम्म दनिया पाउडर मसाले में में ज्यादा मसाले की आवशकता होती है एक चमर धनिया पाउडर मानख सवादूंसार आप इससे बच्छा तब इससे में टेस्ट आयगा इन सब्चान को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें बहुती अच्छी कोष्पू भी आ रही है मसाले हमारे भूनकर तयार है अब हम इसमें जो सांगरी वॉयल की थी वह भी हम इसी में मिक्स कर देंगे अब हम इसको अच्छे से लगाता चलाते हुए पांस से दस मिट के लिए लगाता चला तो इसे पकाएंगे मिक्स करते हुए ताकि इसमें सारा मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आए इस तरह के से लगाता चलाते हुए इसका देखना अभी कलर भी चींज हो जाएगा यह बहुत ही स्वाधिस्ट सब्जी बन कर तयार होएगी अब हमने जो ड्राइफूर्स भी होके तयार किये थे वो भी हम इसी में मिक्स कर देंगे यह बिल्कुल आपस्टनल है आप चाहे तो डाले नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं इन सबको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से लगाता चलाते हैं हमने सब्ची बना कर तयार कर लिए है अब हम इसमें आदा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे हमें इसमें पहले भी साभू तम्चू डाल चुके है इसलिए हमें आदा चम्मची की आवशकता है और आदा चम्मची हमें मिक्स करेंगे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सब्ची बनकर त्यार हुई है दोस्तों अगर आपको में रेसेपी पसंद आई है तो आप अपने कमेंट्स मॉक्स में जरूर लिख के बताईए कि आपको में रेसेपी कैसी लगी इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर आ बेल आइकनिक बटन को दवाएए ताकि आने वाले सभी वीडियो की नाटिफिकेशन आपको मिलती रहें